जैजरींद्र मैं विनीता आप सबका स्वागत करती हूँ धार्मिक और समाजिक समाचारों में चली देखते हैं आज के समाचार जिसका सीधा पसारन आत्मा चैनल पर दिखाया जाएगा ससन सब परिवार पहुचकर दर्शनों एवं प्रवजनों का लाब ले देखिए सवेरे जैसे ही सूर्य अपनी सहस्र रश्मियों के साथ पूर्वदिशा में क्षितिज में उगता है तो अनेकों अनेक पक्षी बड़्स चह चहाते हुए अपने गोंसले से निकल कर अपने बच्चों के लिए या अपने लिए भोजन की सामागरी में क्या है आपनलों जिस दिन का उपियोग होता है उतना ही क्या है लेकर आते हैंअपना उपियोग करके समापन हो जाता है रात को बचा कर वो कोई भी पक्षी नहीं रखते कि कल मुझे खाना है उसके लिए मैं जो अपने घोसले में या अपने कहीं स्थान पर थोड़ा वोत क्या है रख दूँ कोई पक्षी भी ऐसा नहीं करते प्रति दिन का अपना खाने का माल असबाब उतना ही क्या है एकत्रित करते हैं लेते हैं खा लेते हैं इसी तरह यानि अपना पेट भरना लेकिन पेटी नहीं भरना जब सुख नहीं रहता है तो दुख कांसे रहेगा और दुख नहीं रहा तो सुख कांसे रहेगा जीवन का क्रम है कभी शांती आती कभी अशांती आती कभी सुख आता है कभी दुख आता है दार्मिक व्यक्ति दोनों को समान रूप से सहन कर लेता है सुख में तो ज़्यादा फूलता नहीं है और दुख में ज़्यादा गवराता नहीं है समता के साथ सुख को भी सेहन कर लेता और समता के साथ क्या है दुख को भी सेहन कर लेता है आत्मा के संबन्द में को जिक्रा कर रहा था दो तीन दिनों से आत्मा बाहर का नहीं भीतर का संबंध रखता है बाहर से तो सरीर और इंद्रिया नजर आती है लेकिन सरीर और इंद्रिया जिसके कारण से चल रही है उसके पीछे आत्मा का क्या है बहुत गहरा संबंध रहा है यहां तक कि जब तक यह आत्मा का तत्व अमारे साथ जुड़ा हुआ है तभी तक यह इंद्रिया, शरीर, मन, वचन, काया, सारी चीजें क्या है अपने अपने डंग से वर्क कर रही है, काम कर रही है और जिस दिन यह चेतन यह गुण अलग थलग हो जाता है यह समाव तो हो जाता है शरीर से है उसके बाद यह चीजे क्या है कोई महतव नही रखती है गुरू जी महराज का करते था आप में जब तब तक आप है तब तक आपकी केमत है आप याने आत्मा और आपका मतलब सामने वाले को जु बोलते हम कि आप में जब तक आप है यानि आप में जब तक क्या है आत्मा है आप में जब तक आप है तब तक आपकी क्या है कीमत है और जिस दिन आप में से आप निकल जाए उस दिन आपकी क्या है कोई कीमत नहीं रहती है तो आत्मा के कारण से हमारा सारा यह संसार हमें अपना नजर प्रजिश के उपर जो व्यवधान है या इसके उपर जो आवरण है उसको दूर करने के लिए धर्म हमें नाना बातिके तब जब साधना के क्रम बतलाता है धर्मा रुद्याना से कैमरामेन विकास के साथ राजेश महरा की रिपोर्ट दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन अब जन आंदोलन बनता जा रहा है हर वर्ग इस आंदोलन में भर चड़कर सहयोग देता दिखाई दे रहा है ताकि किसानों का होसला ना तूटे और वा दिल्ली फता करके ही वापस आए इसी के चलते बटाला की गुरुद्वारा अर्वन स्टेट से सुबा 6 बजे एक जत्था बस में सवार होकर दिल्ली संघर्ष के लिए रवाना हुआ इस जत्थे में नौजवान और बुजर्गों के साथ साथ भारी तादात में महिलाएं भी शामिल थी हमारी टीम ने इस जत्थे के लोगों समेत महिलाओं से बात की तो उनका कहना था किसान भाई पिछले एक महिने से दिल्ली में क्रिशी कानून जैसे काले कानूनों को लेकर केंद सरकार के खिलाफ भारी सर्दी में सड़कों पर ये आंदोलन पर बैटे हैं लेकिन केंद सरकार कोई सुनवाई नहीं कर रही और किसान भायों के इस आंदोलन में हम भी किसान का साथ देने जा रहे हैं और अपने साथ किसानों के लिए देशीगी से बनाए गई च्छैसों किलो अलसी की पिनिया गद्दे बूट जुराबे पानी की बेटियां और खा पिनियां जो देशी कोई बनाएं गियां संगत वलों त्यार कार के गद्दे होर जुरूरी समान लाया के संगता दहां सलाब दोली टिक्री बाड़र सम्भी बाड़त जा रहे हैं पूरा वर्ल्ड हाँ कार कार रहे हैं इनु बेलकोल ही शर्मनी होंदी दे मोधी सरकारनों के दसना चोनने यां पि ए मत सोचे के एथे दा देन बैके मीना दो मीने बैके वापस से ले जानगे बेलकोल नहीं जिन चर साटे कनूने वापस नी करदा औना चरे हिलनवाले नी स कोई भी सारे कसान एक ने सारी दुनिया एक क्या एक मोधी कला वक्रा एक क्या शड़ा असी सारे कसाना देन आले जो भी उन्ना चीचाई दिया असी मंगरो पचामा के उन्ना एक मीना चार दिन हो गया हो थे शिंगर्शकार देन जड़े मोधी सरकार ने तेन काले कनून गुर्दास पुर्श चतिंदर कुंडल की रिपोर्ट लोधियाना में कोरोना वायरस वैक्सिन को लगाने के लिए 28 और 29 दिसंबर को ड्रायरन की शुरुआत आज जिले के साथ सेंटर्स में की जाएगी जिसमें सिवल हॉस्पिटल, लोधियाना, डीमसी हॉस्पिटल, सिवल हॉस्पिटल, रायकोट, चग्राओ, माशिवाडा, खन्ना, पायल के सिवल हॉस्पिटल में सेंटर्स थापित किये गए है आपको बता दे कि रोजा ड्रायरन का उदेश सिहत प्रणाली में COVID-19 वैक्सिनेशन के लिए की गई तियारी की जाँच करना है दियाना के DC वरिंदर शर्मा ने इसकी जानकारी देते वे बताया कि वैक्सिनेशन पहले 30,000 सेहत विभाग मुलाजिमों को और फिर आंगनवारी मुलाजिमों के बाद फ्रन्ट लाइन पर काम करने वाले पुलिस मुलाजिमों वह 50 साल से आदे कुम्र के बुज़र्गों को दी जाएगी जिसको वैक्सिन दी जाएगी उसे ऑनलाइन रेजिसरेशन करवानी होगी वैक्सिन एक्षले कोई नहीं आई अजे तक नहीं आई है कि ए सिरफ एक रिहर्सल के लो ट्री डेस प्रोग्राम सी जिदे विच आज फाइनल सी जिदे विच के असी बेनेफिशरेशनों एसेमेस पेज के बुलाया और ओ आए हैगे और पूरा रिहर्सल रैप कि ठीक है न ताकि सानों कोई प्रॉब्लम्स आ रही है किन्ने टाइम चासी उन्नों डिलेवर कार सकने है किन्ने पेशेंट सुए टैन्ट कार सकने है सारा कुछ सानों बता चाल जेगा और इक तरह रहर्सल हो गया मानियोग मुखमंतरी साथ दिशा निर्देशां तहरत जिरा ड्राइर रान हो सक्सेस्फुली शुरू कर लिया एच जिमे कि मैं कल भी दस्तियासी का साथ लोकेशन ने हर इक लोकेशन ते पच्ची जड़े हैं साथे डमी ओ लोग आने ने जिनन के वेक्सिनेशन किती जान हैं हर थांते जड़े मेडिकल ऑफिसर ने पुलिस ऑफिसर ने सारे वेल ट्रेन कर देते गए एच जड़े एड्मिस्ट्रेटिव ऑफिसर और सिवल सर्जिन साथी तीम ने ने मिलके काफी अच्छी मेनत किती है इस तो इलावा प्राइवेट सेक्टर नोभी असी वीचे किता है एक तहां दे डीम सी एच हॉस्पिटल है जड़ा ओदे विच्वी जड़ा है गाजे ट्राइल रन किता जा रहे है ड्राइर रन टूबी प्रसाइज और हुन तक उनती हजार छे सो दे करीब जड़े पैरामेडिक्स डॉक्टर्स और इनना जड़ा जड़ा स्टाफ आज जड़ा क्योंकि यह फ्लॉलेस रहा है गा इस नों देख दे हो है साथी त्यारी पूरी है जड़ों ही एक्च्वल लाइव एक्सिन साथी को आज अंदी एगी है असी तुरंत जड़ा हैगा यह काम शुरू करदांगे बड़ा दों मोर नंबर अफ लोकेशन पे उद्याना से कैमरावन मोहन के साथ राकेश और विकास की रिपोर्ट अपनी खुशी जाहिर करते हुए इस वार्ड के लिए गुर्मीत कौर का नगर निगम चुनाव लड़ने की खोशना कर दी उदर इस चुनाव में उतर रही उमीदवार गुर्मीत कौर के पती हैपी सिंग ने कहा कि अगर विधायक जुकिंदर पाल उन्हें मौका देते हैं तो वहां उनके विश्वास पर पूरा उतरेंगे वार्ड में चुनाव जीत कर सीट उनकी छोली में डालेंगे यह सादी परवटी रेगी हैं जिसे एलक्षन जे तो के अमेले साथ जोली भी चुड़ी भीचिवाए गए ते बाई दे लक्षन बेर लोके थे वाई नाल वाई ब्लांदे करनी चाहएए ती मैंनों आज मैं रीड कीता है भी एकूडिट ठीक लागते मिल दहीं है जदेडिये जदेन्हा नौज्वान चेर है तो को हार इनसान लाल चींद है मेनू بहो लाल चै अगर इनौजवान चेर्यानूं टेड मिल दी जिए रसांए है लगागी है इस करके एड़ाज मेरे बाह जाटाने करें इस करके एड़ाज मेनों फाइनल करते हैं १ो जिन भी मेरे पैंपर आए है तो आड ये से चैनल दे माधियम इम्हें क्याने चाहना भी शारे ही तुसी जड़े वार्ड नंबर के लिए तरी अटाल संताली बार्ड है इस वार्ड जिनने भी निवासीन है सारे तगड़े हो के ये गुर्मीद को और गुर्मीद को नो ने गुर्मीद को और कुड़ी नो जिताओ मेरी विशान बिनाओ मेरी पाटी दी शान भी बिनाओ और आपने पेंड़े शान भी नहीं आओ यह जो जो मिनुके इन्ट करनों त्यार इन्ट मेनुके आई पर पंजाग राशनकाड मिनुचाही दिया मैं बेटा दू सतर लाजा इन्ट मैं सतर देते हैं यह मैं अगले अगले अपते सतर दे अगे बंढ़ देनी हैं राशनकाड इससे तरहीं मैं परतरशन देए अपर जिदा शक्ती प्रतरशन अच्छा लाग रहे हैं और उसारी कमेंटी लोगी कठे होई दिया है गुजर परारी भी उए दिया है हिंदू ब्रारी भी ओई दिया थल्ले जुडे पचरे शिदू कास्टों को भी कठे होई दिया लिडि पठान कोट से आलोग कुमार की रिपोर्ट लुद्यारा नगर निगम प्रशासन ने नए वर्ष में बुढधा दरिया को कच्रा मुक्त बनाने का लक्ष रखा है 26 जैनवरी 2021 तक बुढधे दरिया को कच्रा मुक्त बनाने के मकसद से जागरुक मुहिम शुरू की गई है कि शहर में महंती लोगों की वज़ा से लुध्याना का विकास हुआ है बुढधा दरिया जो गंदा हो गया है इसमें कभी लोग नहाया करते थे विकास की दौड में मौजुदा पीडी ने खुद्रती रोतों को संभालने में देर कर दी है बुढ़े दरियों को प्रदोशन मुक्त बनाने के लिए लुध्याना शहर में रहते सभी लोगों को अपनी नैतिक जिम्मेदारे सबचने की जौरत है दिदे सितना कोड़े से क्रिकेशन करनी है ऑफ उतनी के सकंट्री पॉइंटा तक लेके जाना है जा दे लग्त दी क्राइब करनी चोड़े करनीं है प्रजेक्ट बाध बटे लेवल दा पांझ जूकिया है जिदी छेती होई शुरुआत अगले हफते मेरा कहल नवे साल देश हो जाएगी ते आनले टाइम जेड़ा लोगां दी एक सोच सी एक हैफ़ट होना शुरू हो जाएगा ते साल डेट साल जदो प्रजेक्ट पूरा होएगा ते पड़े बदिया रिजर्ट लोदे आने शाहर सब्सक्राइब लोग देशन हो गई अगर लोग ही सोच लेंगे भी असी है नूँ गंदा नहीं करना था गंदा नहीं होएगा पर सरकार या कार्परेशन अपनी जिम्मेवारी तो पाज नहीं रही उनना ने अपनी एफ़र्ट जो एथे थे मिशिनरी एथे कॉम सी टीपी सब्सक्राइब लगाने सी के उनना था पकाइदा तौर थे उदी प्रपोजल था प्रोजेक्ट त्यार हो चुक्या थे हो एक्जेक्यूट हो जा रहे हैं जड़े पहला वेरनेस कीती जाएगी उस तो बाद लोगानू समझाया जाएगी जे लोग नहीं सुद्रन गे ता उनना फिर पनिश्मेंट पांचेजार तक दा फाइन रख्या गया वो भी कीता जाएगे बुड़े दर्या सफाई मिशेन तेहत आज बुड़े दर्यानों सफाई सावकरन लगी एक जागूर करे लगी करके रंब किता गया जिल्जा दुगाटन मांजोग कैपटन मंत्री श्री पार्तबुशन आशू जी उनने किती एतो लावा श्री पलकार सिंग संदुग मेर नगरन लों धना मांजोग प्रदी सब्बरवाल जी आई एस कमिशनर नगरन धनाजी दिशान दिशान ते जो ओन्डम साल दी बिंग अधे इस हेल्थ ब्राइन दे बिंग है वो सांजे तोर ते आज जोनने इस दा अगाज कीता है अधे आज साथ कॉल जान दे बच्चे थी उनने चार पां सुदक री बच्चे आने रैली काट के जो बुटे नाले द्रिया दे नालन दे लाखे लोग रंदे ने उनना वेच्चे डिया है ओ जाकुर को ता फ्लान देली आज जो कारकार दस्तक दे रहे ने ते आज आसी न लुद्याना से कैमरामें जस्वंदर के साथ राजेश महरा के रिपोर्ट कॉंग्रेस पार्टी का 136 वा स्थापना दिवस थानी कॉंग्रेसी भवन में मनाया गया जला कॉंग्रेस कमेटी के शेहरी प्रधान अश्विनी शर्मा तता देहाती प्रधान सोनी गालित की अगवाई में पार्टी कारेकरताओं ने जहंडा फेराया तता लड़ू बांट कर एक दूसरे को बदाई दी जेडी जिम्मेवारी देश दे प्रतियोदी बंदी सी उन्हें नवाई देशनों अजाद करोन दे लई लखा कारेकरतामा ने अपनी यह जाना गुआन्या ने और देशनों अजाद कराया सब्सक्राइब कर देशनों अजाद किसने करवाया है आई तुसी गल्ला कर दे हूं जिन्ना कुष कॉंगर्स पार्टी ने और देशनों बनाओन वाड़ा कौन है देशनों खड़ा किसने कीता है देशनों अजाद किसने करवाया है आई तुसी गल्ला कर दे हूं जिन्ना कुष कॉंगर्स पार्टी ने जोदों देश हजाद हुए उस पड़े अपने कुण सी की देश दे दो टुकड़े होगे पाकिस्तान बन गया सी देश खेरू-खेर हुआ है उसनों कठा किसने कीता देशनों लाइंट एक इसने लेकिया अन्दा देश देश लेख स्वी नीसी बन दी या जी हिंदोस्तान जेड़ा है वार्ड देवेच फेमस है इस गल्त एक कि यह पांच साल दी तरक्की देश सहारा कुश होया देशनों अज़ाद हुए ह कि ग्याल ए हिंदुस्तान कोड़े पिछले पांट साल जाद दे नरिंदर मोधी साहब आये ने या उस तो पहला आटल वहरी वाजपई पांट साल कर गे राज इन्हाने उन्हां दसान सालाज कीता है कि कॉंगर्स पार्टी दा कोई योगदान नी है कोई इस दे विच कॉंग पांट साल जाब वाले ने नसला दो त्यार करेगी और साड़ी फांसी अंग्रेजी सामराज दे ताबूत आखरी केल साबत होई और आखरी केल साबत होई देश आज होया जो जो अनानद मान रहे ने सारे हिंदोस्तानी और गुरु गुर्ण साब चाहिए क्या कॉंगर्स पार्टी दा स्थापना दिवस मनाया गया जिश्दे विच के सारे वरकर दसाथियाने बज चल के हिस्सा लेया और उना समया नों याद कीता गया जदों के अजादी दे लडाई वासते पूरा देश एक चंडे थे ले आ गया सिगा समय समय से जदों भी देश दे उपर कोई किसे भी तरह दी को पीड़ पही है या किसे भी तरह दी देश वासिया नो जुरूरत पही है कॉंग्रेस पार्टी ने हमेशे यह अगावद के उस दे विच इसा लेया और लोगां दी तकलीफ नो अपनी तकलीफ मन दे होए अब आश समय देख देहिए के जिस तरिके नाल देश दी सरकार लोगां दे ऊपर तशद्दत कर रहे है। खास अच में किसानान डेह यार ऍट हपर तशद्दत कर रहे हैं इस बोली प्रकार नो और से झाल भाते कर आओ पारंवान यह किसान समय यह वाज अधी जित्थे भी किसे तरांदी जो भी जरूरत होईगी कांगरेस पार्टी हमेशा उनना मोड़ ना मोड़ लगा के खड़ेगी जित्यास गुआब है कि जदो गुलामी दियां संजीरांदे वेचे देश जगड़या होया सी अंग्रेजा ने किसाना दे उपर टेक्सल गौन दी कोशिश कीती सी ता उस में ले साड़े देश दे पहले हो मनिस्टर सरदार बलब भाई पटेल जी ने अगांवद के कदम चेके सी और किसाना नो लाम बंद कीता सी और जित्थे बंदियां दे नालाग आप जुड़के उस समय दी अंग्रेज सरकार नो ये मजबूर कर दिता सी कि ओस टेक्सी नो वापस लिता जावे कैमरामें जस्वंदर के साथ राजेश महरा के रिपोर्ट वाहे गिरु सेवा सोसाइटी की तरफ से छेवा सेवा यग्य लगाया गया जिसमें 35 जरुरत मन परिवारों को राशन दिया गया कोवेड-19 के नियमों के तहत मास्क पहन कर और एक मीटर दूरी बनाए रखे इसका बेखासा खयाल रखा गया करना है ना नोज वान देशिण नेचनगी लगन लाई गड़ै कि गहिए तीतर जो ऐसमाज से बच लगे ने समाज से रचे लोड़स बद पर वाया दी बदेचिए जिना किसे ना किसे कारन करन करकर ठोड़ जा जा सनसाथ तो पच्चछ गय उनना पच्छिरों है वीरानों परवारानों मतामानों पैनानों बराबर लाउंडी चु कोशिश कर रहे ने सो मैं इननों ऐस गल्डी बढ़ाई देना और मैं एक गल्डी बेंती करना होर समाज सेटियानों सुभाहानों कलबानों वी ओवी इस तरहां दी ही समाज सेवा करना ताजों लोडवान परवाना दी मादद केहनू कापियान दी लोड़ा केहनू कताब दी लोड़ा बच्या नू पढ़ाई दी लोड़ा द्माईयां दी लोड़ा बलड़ दी लोड़ा जहां होर भी इस तरहां दी चीजां जेडिय ने कितन दरबार करन तुर्पेदियाने जाद कि गुर्दार दे मंदर बहुत ने उननों ये सेवा देो जिने कलब ने वो समा सेवा दे कम करन ता जो लोड़ बंदा नों अपां बराबर खड़ा कर सकी वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते अज वाहे गुरु सेवा सुसाइटी वलो छेवा राशन वित्रम समागम किता गया जिस विच मेरे प्रा नरेज जैन डुगर जी ने विशाल शास्त्री जी ने दिनेज जी ने आशू जी ने रादू गंबीर जी ने रा नल मोड़े नल मोड़ा लाके चल रहे है शुरू तो हुन तक एक पिलर दी तरह मेरे नाल खड़े हन जो की इस संस्थानू बहुत ही वदिया टंग ना चला रहे हन असी सारे ही परा रल मेल के एक ताली जुरतमन्द परवारानू राशन देंदे सी हुन असी उनानू पैंती जो तुम परवारानू राशन देनने हां जिस करके पांच छे परवारानू उसी जोब दवाई जिनना करके उनाने राशन लेना बांद कर दिता ओक एंदे सानू हुन लोड नी तुई सानू आठ दासे हार दी जोब दवा दिती ए बहुत ही वड़ा उपर अला है तो मैं आ अतिथी गन एते आये ने उनना द अभी तै दिलोतन वाध करदा हां वहीगुर जी का खालसा वहीगुर जी की फते आज श्री वाय गुरु सेवा ससाथिटी वलो चेहा राशन वित्रन शमरो किता जा रहे हैं मैं सारे अपने सेवाधारां сरदार श्री रमाधीप सिंग पंडी श्री विशाल किशन शास्ति दॉथ और सारे समस्त सदस्यां दा बोबत अद नवद करदा हैं पिछले दिनों आसी वाई गुरु सेवा ससेटी श्री बालाई सेवा संगलो एक विशाल भवे चोंकी पिछले दिनों आसी प्रभु अगे ही अर्दास कर दे हैं वी प्रमात्मा सानु ऐसे ही कार्यां देच अगे लेके अंदर हैं और आनाले समेच वाई गुरु सेवा सुसाइटी बलों जुरुतमंद बच्चा दी शिक्षादा और रखदन कैम्प या होर मेडिकल कैम्प ऐसे आसी उप्राला करन जा रहे हैं तो मैं सारे लुद्याने अवास या नों एक विंती कर दे हैं वी तुसी वाई गुरु सेवा सुसाइटी दे नों अपना शीरवाद देओ ताकि आसी इस मनुखता दे काम देच एदा ही निरंतर अग्गे वाद दे रही है जै श्री राम श झाल झाल